चलिस तो बात कर लेते हैं JSW Steel के बारे में बहंकर तेजी जो है आपको आज के तिन देखने को मिली एक समय ऐसा लग रहा था कि स्टॉक्स आज आसमान छूने का इरादा लेकर निकला है तो लगबग 10% से भी ज़्यादा की तेजी आपको एक समय स्टॉक्स के अंदर दिखाई दे रही थी बट अकर देखें तो ओवराल मुमेंटम पॉजिटिव दिखाई दिया है लगबग 9% से ज़्यादा की तेजी दिखने को मिल चुकी है फिलाल में जिस तरह की की रेली लगबगातार स्टॉक्स के अंदर बनती है उन्यजरा रही है तो अगर पिछले एक महीने का चार्ट पेटरन आप उठा कर देखेंगे तो 400 रुपे के आसपास ये स्टॉक्स आपको दिखाई दे रहा था वहाँ से लगबगातार मुवमेंट आपको अब तक इसके अंदर पॉजिटिव दिखाई दिया है और लगबग 50% से भी जादा के पॉजिटिव रिटन जो है अब तक हमारे हाथ में है तो कहने का मतलब यह कि स्टॉक्स के अंदर रेली बनती हुए निजर आ चुके है करोना वाइरस के वज़े से लगबातार मार्किट हम लोगों को गिरता हुआ नजर आ है बट इस स्टॉक्स के अंदर जो हम लोगों को तेजी पर तेजी ही दिखाई दे रहे है फिलालब दोस्तो इस समय जो सबसे बड़ा सवाल यह निकल किया रहा है कि क्या इस स्टॉक्स को हम लोगों को खरीद लेना चाहिए लोंग टम में अच्छा कासा पैसा बनता हुआ नजर आएगा या फिर अभी हमें जो है जो पहले से इसके अंदर होल्डिंग किये हुए ह क्या उनको इस से अपनी पोजिशन्स एग्जिट कर लेनी चाहिए तो दोस्तो देखे जिस तरह किसे लगतार जो है कंपनी का प्रोडुक्शन्स हमने देखा है कि बढ़ता हुआ नजर आ रहा है कंपनी को प्रॉफिट होने वाला है और आप जानते हैं कि अभी Q4 के नंब आने वाले हैं तो कहिन कहीं इस स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को तेजी का मोमेंटम और भी जादा जारी रहता हुआ नजर आने वाला है बड़ दोस्तो उससे पहले मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ तेजी के अभी माहौल जो हम लोगों को चल रहा है और अगर शोट टम के लिए गेंप ले करना चाहते हैं तो कुछ स्टॉक्स यहाँ पर खरीज सकते हैं कुछ स्टॉक्स अगर यह नीचे आपको लगभग 580 रुपे या फिर 560 रुपे के आसपा जाता हुआ दिखाय दे सकता है महाँ पर एड़ कर सकते हैं कहने का मतलब है कि स्टॉक्स के अंदर हम लगों को नीचे की तेयारी करके चलनी है तो हमें अच्छा खासा मुनाफा उपर की तरफ अराम से मिल जाएगा तो बहुती बढ़िया जो है इस स्टॉक्स हमें लग रहा है अगर पिछले 6 महीने का भी चार्ट बढ़ाना कर आप देखेंगे तो अच्छा खासा मुनाफा आपको स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल चुका है लगबग 111% से जादे की तेजी आपको पिछले 6 महीने में देखने को बलिए इसी तरीके से देखें तो पिछले 1 साल में अच्छा खासा मोमेंटम कंपनी के अंदर दिखाए दिया नीचे 166 रुपे की आस्वास ये स्टॉक्स हुआ करता था लगातार जो है अच्छा खासा मोमेंटम इस कंपनी के अंदर दिखाए दिया 270% से ज़्याद के पॉजिटिव रिटरन बनते हो निजरा है एक साल पॉजिटिव 6 महीने पॉजिटिव एक महीने पॉजिटिव अब देखत तो अच्छा खासा मोम अभी तक जो है में स्टॉक्स के अंदर दिखने को मिल चुका है अवराल देखें तो मल्टिवेगर रिटरन जो है बनते बने जरा हैं एक लाक एक 31,000 परसेंट से जादा के पॉजिटिव रिटरन बन चुके हैं 2003 से लेकर 2001 तक की स्थिति अगर आप अवराल देखने की कोज़िस करेंगे तो तो लोंग टम में यही पावर होती है दोस्तों जिसे कि मैं आपको बताता रहता हूँ कि कहीं न कहीं लंबे समय के लिए अगर आप होल्ड करते हैं तो आपको अच्छा खासा मुनाफ़ा देखने को मिलता है बट अगर आप सोचत लोगों को और भी उपर के लेवल दिखाता हुआ नजर आएगा बट कहीं न कहीं लोंग टम में फिर भी आपको बता देता हूँ क्योंकि उपर नीचे के चार्ट पेटर्न निजदाने कितने लेवल्स आपको नीचे के देखने को मिलेंगे निजदाने कितने और उपर के देखने को मिलेंगे बट कहीं न कहीं लोंग टम में ये स्टोक्स हम लोगों को और भी उपर जाता हुआ दिखाए दे सकता है लगातार जो है कंपनी हम लोगों को मजबूत होती हुए निजदार आ रही है और अगर आज की बात करते हैं तो 1.5 trillion market cap के कलब में ये कंपनी इस समय शामिल होती हुए निजदार आ रही है लगबग 57% जूम यानि कि हम लोगों को तेजी देखने को मुली है पिछले एक मह लगातार जो है stocks के अंदर तेजी हम लोगों को दिखाए दे रही है और अगर देखें तो market cap के अंदर तो लगातार व्रद्धी होई रही है company की value बढ़ रही है और भी बाकी की company है जो steel sector से बिलॉंग करती है उनके अंदर भी हम लोगों को इसी तरीके का momentum इस समय देखने क करें तो सबसे पहले बात कर लेते हैं company की value हम लोगों को किस तरह किसे दिखाए दरी तो market cap लगबाग 14,449 करोड रुपे से जादा का market cap हमें दिखाए दर आए तेखें फिलाल में market cap बढ़ चुका है तो अभी updated जो है data हम लोगों के पास में available नहीं है बट जो previous data है वो मैं आपको दिखाने की कोसिस करता हूँ तो फिलाल में क्या है कि market cap के अंदर हम लोगों को ब्रदी देखने को मिल रही है dividend की बात करते हैं तो ये company हम लोगों को लगतार dividend प्रवाइड कराती हूँ ने जरा लिए अब एक और पहलू है company का वो भी आपको देख लेना चाहिए द return on equity की बात करते हैं तो ये भी हम लोगों को positive ही दिखाए दर है पिछले एक साल के इंदर जिसने जितना चाहा उतने multi-bagger return जो है प्राप्त कर चुके हैं अब तक देखें तो लगतार जो है तेजी का महूल इससे में हम लोगों को दिखाए दर है अब उसके बात करें peer comparisons में जो बाकि की other जो company हैं उनकी स्थिती किस तरी किसे दिखाए दरी है और JSW Steel की स्थिती किस तरी किसे दिखाए दरी है देखे अगर market cap के बारे में बात करने तो सबसे ज़्यादा जो market cap है हमें JSW Steel का ही दिखाए देता है उसके बाद में Tata Steel का हो गया एक लाग दस जार करोड क्या इसपास है उसके बाद sales का हो गया तो काफी सारी company हैं तो कहने का मतलब है कि number one पे JSW Steel इससे में हम लोगों को दिखाए दरी है अगर अगर इस साल को छोड़ दिया जाए बट अगर overall momentum देखें तो लगतार जो हम लोगों को sales बढ़ती हूँ नजर आ रही थी हाँ इस सा इससी तरी के से दिखाए दरी लगातार रुक रुक के company का profit हम लोगों को बढ़ता हूँ नजर आ रहा है हाँ ये बात जरूर है कि इस साल जो है company के profit के अंदर हम लोगों को गिरावट दिखने को मली है लगबग 34% से जादा की गिरावट इस साल हुई है बट अगर देखे तो साड़े 11% से जादा की तेजी देखने को मल रहे है ROC की स्तिती भी मजबूत दिखाए दरी है पांस साल तीन साल और एक साल के दुरान इसी तरीके से बात करते हैं अब जो share holding patterns है तो promoters की जो से जादार है हम लोगों को दिखाए दरी है लगग 44% के आसपास दिखाए द हैं दिसंबर 2019 से यह holding आपको दिखाए दे रही है बट कहीं न कहीं अगर तब से लेकर अब तक की आप इस्तिती देखने की कुसिस करेंगे तो आपको यह संख्या कम दिखाए दे रही होगी उस समय लगब 32% के आसपास holding हुआ करती थी धिरे-धिरे करके जो है उसके अंद चाहते हैं नतीजे के नतीजें एहम رोल प्ले करते हैं आप जानते हैं कि Q4 का सीजन स्टार्ट हो चुका है तो कहीं न कहीं इस स्टॉक्स के अंदर अब बड़ा action आपको देखने को मिलेगा यह रेली आपको और भी उपर की तरफ जाती हुँ नेजर आ सकती है बड़ कहीं कहीं मैं आपको फिर भी बता देना चाहता हूँ stocks कभी भी इस तरीके से नहीं चलता है कहीं न कहीं up and down up and down आपको देखने को जरूर मिलेगा तो बहुत मौके मिलेंगे stocks के अंदर खरीदारी करने के हाँ ये बात के लिए हो चुकी है कि ये stocks जो आपको definitely पैसा कमा के देने वाला है बद आपको सर्फ एक चीज़ का ध्यान रखना है कि खरीदारी करते वक्त अगर आप गिद बनकर stocks में निगाए बना रखेंगे तो कहीं न कहीं आपको ऐसी positions मिल जाएगी और आप उससे जितना चाहेंगे उतना पैसा कमा सकते है suppose that stocks इस समय आपको 616 रुपे के आसपास दिखाए दर है कहीं न कहीं opportunity मिलेगी वापिस से आपको 500, 500, 500, 500 कहीं न कहीं ये stocks आपको मूँ करता हुआ नजर आने वाला है पकड़ कर बैठियेगा अच्छा खासा पैसा जरूर बनने वाला है देखे अगर दिसंबर 2020 की बात करते हैं तो सेल्स बढ़ती उन जरा रही है 19,249 करोड के आसपास दिखाए दे रही है पिछले तीन क्वाटर से लगतार से लगतार से अंदर लगबख 77,187 करोड के आसपास तो कहने का मतलब यह है कि पिछले साल से गिरावट देखने को मिली है 2020 खराब रहा है काफी कंपनियों के हिसाब चेकर आप देखेंगे तो एक साल के अंदर आपको गिरावट देखने को मिली सेल्स में अगर देखें तो ओवराल मुमेंटम पॉजिटिव दिखाए दर है 36,000 करोड सेल्स दिखाए दर ही थी 2016 के अंदर उसके बाद 52,000 करोड वापिस देखते हैं 6,000 करोड 77,000 करोड तो कहने का मतलब यह कि यह साल छोड़ दीजे आगे जो डिटा हम लोगों के सामने निकल के आएगा कहिन की पॉजिटिव दिखाए दर है अब अगर बात करें दोस्तों प्रॉफिट की तो देखें 5,291 करोड रुपे की आसपास दिखाए दर है प्रॉफिट के अंदर भी आपको वही सिती दिखाए दर ही है अगर आप ऐसी कंपनियों के अंदर डिमेट अकाउंट ओपन कर रही है किसी भी तरकी का कोई अकाउंट ओपनिंग चार्ज जो है आपसे नहीं ले रही है तो अगर आप अप स्टॉक्स के साथ में जुड़ना चाहते है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है वहाँ से जाकर आप सीधे डिमेट अकाउंट ओपन करा सकते है दोस्तों करें जानकारिया आपको अच्छे लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीज़ेगा चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना तक कि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीध है आपके मॉबाइल पर मिल सके तकूं कि सुक्तों करे चूंज लगीडियो लाइक जरूर की पर अच्छों करें झाल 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 झाल